अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, मैं आपका टीचर ज़हीर अहमद कुरैशी आज एक नए टॉपिक के साथ आपके सामने। आज हम जो टॉपिक पढ़ेंगे वो चैप्टर नंबर फोर का एक और इम्पॉर्टेंट टॉपिक आ जाता है और उसका नाम है else-if स्टेटमेंट या स्ट्रक्चर। बच्चों एक बात याद रखो, जितने भी हम कंट्रोल स्ट्रक्चर्स पढ़ रहे हैं, इफ स्टेटमेंट हमने कहा, if else if कहा, if else if, if else if कहा, तो ये सारे के सारे बेसिकली स्ट्रक्चर्स हैं। क्यों? क्योंकि इनमें कुछ स्टेटमेंट्स इन पर डिपेंड कर रही होती हैं और ये ब्लॉक ऑफ स्टेटमेंट्स को एग्जीक्यूट करती हैं, इस वजह से ये स्ट्रक्चर्स हैं और ये सेमी कॉलन से टर्मिनेट भी नहीं होते। याद रखें जो स्टेटमेंट्स होती हैं वो सेमी कॉलन से टर्मिनेट हो रही होती हैं सी प्लस प्लस के अंदर। तो बच्चों हम, हम इसको डिटेल में डिस्कस करते हैं कि else-if Structure है क्या और इसमें हम किस तरह से प्रोग्रामिंग कर सकते हैं। So it is also called if else if statement, मतलब एक या एक से ज्यादा अगर हमारे पास कंडीशंस हैं या सिचुएशंस हैं जिनमें कंडीशंस की बेस पर हमने किसी भी एक सिचुएशन को एग्जीक्यूट करवाना है, उसके लिए हम इसे यूज करते हैं। If else-if statement या structure, it is used to execute any one of the multiple alternatives. क्या? Any one of the multiple alternatives, या जिन्हें हम चॉइसेस भी कह सकते हैं, जिन्हें हम ब्लॉक्स भी कह रहे हैं, मींस और किस बेस पर? बेस्ड ऑन वेरियस कंडीशन। हर अल्टरनेटिव के लिए डिफरेंट कंडीशंस मौजूद हैं, डिफरेंट सिचुएशंस हैं और वो तमाम किस पर बेस कर रही हैं? कंडीशन पर बेस कर रही हैं। उनमें से कोई सिर्फ और सिर्फ कोई एक ही कंडीशन और उसका ब्लॉक एग्जीक्यूट कर सकते हैं और बाकी सारी कंडीशंस स्किप हो जाती हैं। तो बच्चों इसकी एग्जांपल्स के तौर पर अगर हम डिस्कस करें तो एग्जांपल्स में सबसे मेन एग्जांपल जो डिस्कस करने वाली है वो है ग्रेड्स ऑफ अ स्टूडेंट। देखिए बच्चों, अगर मार्क्स आपके 80 टू 100 के दरमियान है तो ए प्लस ग्रेड आ रहा होता है। अगर मार्क्स 70 टू 79 के दरमियान है तब आपके पास ए ग्रेड आता है। अगर मार्क्स आपके 60 टू 69 तक है तब आपका बी ग्रेड आ रहा होता है। अगर मार्क्स आपके 50 टू 59 है तब सी ग्रेड आ रहा होता है। तो बेटा इसी तरह से अगर आप देखते हो कि मल्टीपल कंडीशंस हैं और उन कंडीशंस में से किसी एक कंडीशन ने ट्रू होना है, मार्क्स किसी एक कैटेगरी में आएंगे, हर कैटेगरी को ट्रू नहीं कर सकते। तो इसी इन दिस केस हमारे पास सिर्फ एक ही ग्रेड ब्लॉक प्रिंट होता है, अदरवाइज बाकी ग्रेड्स स्किप हो जाते हैं। तो इसी तरह अदर सिचुएशंस आती हैं कि अगर हम देखते हैं कि मार-, एक लेटर है वो लेटर अपर केस है या लोअर केस है या न्यूमेरिक कैरेक्टर है या कोई और कैरेक्टर है। अब इसके लिए भी हमारे पास मल्टीपल कंडीशंस बन जाती हैं। क्यों? अपर केस लेटर्स के लिए अलहदा कैटेगरी है, अलहदा कंडीशन है, लोअर केस लेटर्स के लिए अलहदा कंडीशन है। अगर न्यूमेरिक कैरेक्टर्स देखते हैं वो अलहदा कंडीशन के थ्रू चेक हो रहे होते हैं, या फिर अगर इन तीनों कंडीशंस पर कोई वैल्यू क्वालिफाई नहीं कर रही होती, उन्हें ट्रू नहीं कर रही होती, तब वो एल्स ब्लॉक के अंदर डिस्कस हो रही होती है। तो सेम वे में हमारे पास ये एक ऐसा स्ट्रक्चर है जो कि एग्जीक्यूट करता है मल्टीपल गिवन अल्टरनेटिव्स में से सिर्फ एक अल्टरनेटिव को based on the various conditions. Means के वो हर अल्टरनेटिव के साथ उसकी अपनी कंडीशंस हैं, लेकिन एट ए टाइम सिर्फ एक ही कंडीशन ट्रू होगी और बाकी तमाम कंडीशंस को स्किप कर देगा control. Else if statement is used in situations where decision is to be made from several conditions. अभी हमने इस चीज को डिस्कस किया कि else-if statement को, स्ट्रक्चर को हम ऐसी सिचुएशंस में यूज कर रहे हैं जहां पर किसी एक ब्लॉक का डिसीजन लेना है, लेकिन हमारे पास मल्टीपल कंडीशंस भी मौजूद हैं और उन कंडीशंस में से किसी एक ही कंडीशन ने इवेलुएट होकर चेक होना है और बाकी कंडीशंस अगर फॉल्स होती जा रही हैं तो नेक्स्ट कंडीशन चेक होंगी, अदरवाइज वो स्किप हो जाएंगी। अब हम इसके Syntax को नेक्स्ट बोर्ड पर डिस्कस करेंगे। आइए चलते हैं हम नेक्स्ट बोर्ड की तरफ। जी बच्चों, हम if else if का या else-if Structure का Syntax डिस्कस करते हैं। अब इस Syntax में अगर आप देखें तो सबसे पहले इफ के बाद कंडीशन आ रही है। हम इसे यहाँ पर कंडीशन वन कह रहे हैं, कंडीशन वन, और ये इसका ब्लॉक आ गया, ब्लॉक वन। कि अगर कंडीशन वन ट्रू होती है तब ब्लॉक वन एग्जीक्यूट कर जाएगा। else-if, बच्चों याद रखना इसे else-if Structure क्यों कहा जा रहा है, क्योंकि इस स्ट्रक्चर के अंदर एल्स अकेला नहीं लिखा जाता, जिस तरह हमने पिछले लेक्चर में डिस्कस किया था कि if else structure में एक इफ की कंडीशन थी और दूसरा उसका सिंपल ब्लॉक, ब्लॉक ऑफ स्टेटमेंट्स आता था। लेकिन इस स्ट्रक्चर के अंदर अगर हम देखते हैं तो इफ की कंडीशन आ गई, इसके बाद जब दूसरे स्टेटमेंट की बात करेंगे तो वहां पर एल्स अकेला नहीं आ रहा, इसके साथ इफ लिखा जाएगा और इन दोनों के दरमियान स्पेस होगी और स्पेस इफ के फौरन बाद हमारे पास कंडीशन आ जाएगी। अब पहली कंडीशन स्टार्ट होगी इफ से, if condition one then block one. अगर कंडीशन वन ट्रू है तो ब्लॉक वन एग्जीक्यूट कर जाएगा और बाकी तमाम ब्लॉक्स स्किप हो जाएंगे, कंट्रोल अदर स्टेटमेंट्स पर मूव कर जाएगा। अब पहला, पहला इफ कंडीशन नहीं, तब दूसरी कंडीशन पर आ गए। दूसरी कंडीशन को चेक करने के लिए else-if लगाएंगे क्योंकि ये अल्टरनेटिव कंडीशन है।
और ये कब एग्जीक्यूट होगी? जब पहली फॉल्स होगी। Else if condition 2 then block 2। और इसी तरह कंटिन्यू हम करते हैं, चलते जाएंगे, जितनी भी हमारी कंडीशन है सारी कंडीशन चेक होती जाएंगी। Then else if condition n till the condition n तक हम चाह रहे हैं और कंडीशन एन के साथ उसका ब्लॉक एन आ गया। अब इनमें से ऊपर जितनी भी कंडीशंस हैं कोई भी कंडीशन ट्रू नहीं होती, तब कौन सी कंडीशन ट्रू हो जाएगी? वो चेक करेगा else if condition n, nth condition को चेक करेगा, और अगर ये ट्रू हो जाती है तब nth block execute कर जाएगा। अगर ये भी कंडीशन ट्रू नहीं होती, मींस ऊपर जितनी भी गिवन कंडीशंस हैं वो ट्रू नहीं होती, तब ये एल्स ब्लॉक एग्जीक्यूट कर जाएगा। लेकिन रिमेंबर कि ये एल्स ब्लॉक इस स्ट्रक्चर के अंदर ऑप्शनल है, इसे ना भी यूज करें तो एरर जनरेट नहीं होगा। और एल्स ब्लॉक को एग्जीक्यूट करने के बाद कंट्रोल अदर स्टेटमेंट्स पर आ जाएगा। इसी चीज को हम यहाँ पर फ्लो चार्ट में भी देख रहे हैं। लाइक देखें कंडीशन 1 और कंडीशन 1 ट्रू है तो कंट्रोल कहाँ आ रहा है? कंडीशन 1 ट्रू होने की बेस पर कंट्रोल ब्लॉक 1 में आ जाएगा और यहां से इसे एग्जीक्यूट करके अदर स्टेटमेंट्स पर चला जाएगा। और अगर कंडीशन 1 ट्रू नहीं है, कंट्रोल कहाँ मूव करेगा? कंडीशन 1 फॉल्स है, कंट्रोल मूव कर गया कंडीशन 2 पर। और अगर कंडीशन 2 ट्रू है तो कंट्रोल ब्लॉक 2 पर आया, इसे एग्जीक्यूट करके अदर स्टेटमेंट्स पर चला गया। अगर कंडीशन 2 भी ट्रू नहीं है, मींस कंडीशन 2 भी फॉल्स है, तब ये कंट्रोल कंडीशन 3, कंडीशन 4, कंडीशन 5 जितनी भी कंडीशंस हैं उनको चेक करता जाएगा और सेम प्रोसीजर होगा। जिनमें से कोई भी एक कंडीशन ट्रू होगी तो कंट्रोल उन्हें एग्जीक्यूट करके अदर स्टेटमेंट्स पर चला जाएगा। और अगर कोई भी नहीं, लाइक टिल कंडीशन nth तक इसने चेक किया और अगर nth condition true है तो ब्लॉक n को एग्जीक्यूट करेगा और कहाँ, यहाँ अदर स्टेटमेंट्स पर मूव कर जाएगा। और अगर कंडीशन n भी हमारे पास ट्रू नहीं होती तो ये एल्स ब्लॉक में या फिर डायरेक्ट अदर स्टेटमेंट्स पर आ जाएगा। जैसा कि मैंने बताया कि एल्स ब्लॉक ऑप्शनल है, तो अगर आपके प्रोग्राम में एल्स ब्लॉक ना भी लिखा हो तो वो कोई एरर जनरेट नहीं करेगा। अब हम इसकी Working को अंडरस्टैंड करने के लिए नेक्स्ट बोर्ड की तरफ मूव करेंगे और वहां पर देखेंगे कि इसकी Working को हम डिस्क्रिप्टिव फॉर्म में कैसे रिप्रेजेंट करते हैं।
सो बच्चों, अब हम इसकी Explanation या Working को डिस्कस करते हैं और इसे डिस्क्राइब करना है इन आवर वर्ड्स। यहाँ देखें तो in else-if structure the block of statement is executed in in such a way that all of first, सबसे पहले कंडीशन 1 इज इवेल्युएटेड, सबसे पहले कंडीशन 1 चेक होगी। इफ इट इज ट्रू, अगर ये ट्रू है देन ब्लॉक 1 एग्जीक्यूट्स और ब्लॉक 1 एग्जीक्यूट कर गया and other all else blocks will be skip, और बाकी तमाम ब्लॉक्स स्किप हो जाएंगे और control outside the structure other statements पर मूव कर जाएगा। और अगर कंडीशन 1 ट्रू नहीं है, condition 1 is not true, then the condition 2 is evaluated. बच्चों ये देखिए, कंडीशन 1 अगर ट्रू नहीं हो रही देन कंडीशन 2 चेक हो रही है। मैंने आपको Syntax में और फ्लो चार्ट के थ्रू ये चीज बताई कि कंडीशन 1 के फॉल्स होने की बेस पर कंडीशन 2 चेक होगी। तो condition 2 is evaluated and block 2 will execute, और ब्लॉक 2 एग्जीक्यूट करेगा if the condition 2 is true and remaining blocks will be skip. और फिर कंडीशन 2 के बाद जो रिमेनिंग ब्लॉक्स हैं वो सारे के सारे स्किप हो जाएंगे। अगर कंडीशन 2 भी ट्रू नहीं है, फॉल्स है, तो in this way all the conditions are evaluated one by one. तब फिर तमाम कंडीशंस वन बाय वन इवेलुएट हो रही हैं to execute their respective blocks, और जो भी कंडीशन ट्रू होगी उसका रिस्पेक्टिव ब्लॉक वो एग्जीक्यूट भी कर देगा और बाकी रिमेनिंग स्टेटमेंट्स को, बाकी रिमेनिंग कंडीशंस को स्किप भी करता जाएगा। If none of the condition is true, अगर ऐसा, ऐसी वैल्यू इनपुट कर दी जाती है जो जिसकी बेस के ऊपर कोई भी कंडीशन ट्रू नहीं हो रही, then else block will execute if available. Means again वही बात आ गई, मैंने आपको अभी Syntax में कहा था कि एल्स ब्लॉक जो ला, सबसे लास्ट में हम लिख रहे हैं वो ऑप्शनल होता है else-if Structure के अंदर। अगर हम इसे ना भी यूज करें तो कोई एरर नहीं आता। क्यों नहीं आता? क्योंकि ये else-if Structure है, इसके अंदर कंडीशंस यूज हो रही होती हैं, इसके अंदर एल्स का ऑप्शन ऑप्शनल ही होता है। और अगर हम इस Working में देख रहे हैं तो कोई भी कंडीशन ट्रू नहीं हुई, so if none of the condition is true then else block will execute if available.
अगर तो हमने यूज किया है तब एल्स ब्लॉक एग्जीक्यूट करेगा और कंट्रोल अदर स्टेटमेंट्स पर मूव कर जाएगा। यही चीज आपको ये एक एमसीक्यू पॉइंट है, तो जब भी आपके पास कोई एम-, आप अपनी कॉपी के अंदर ये नोट कर लें कि कोई भी ऐसा पॉइंट आता है तो उसके ऊपर इधर आप क्या लिख दें, एमसीक्यू लिख दें, ताकि आप जब याद कर रहे हो तो आपको ये चीज मेंशन हो जाए, ये चीज सामने आ जाए कि ये एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है। Remember the use of else block in else-if structure is optional. याद रखना है कि else-if Structure में इसका यूज ऑप्शनल होता है। तो बच्चों ये सारी इसकी Working थी जिसे या Explanation थी। अगर हम वर्ड्स की फॉर्म के अंदर इसे लिखना चाहें तो हम इसकी Explanation को इस तरह से डिस्क्राइब करते हैं। अब हम चलेंगे इसकी examples की तरफ और examples के थ्रू अंडरस्टैंड करेंगे कि else-if Structure के थ्रू हम डिफरेंट programming किस तरह कर सकते हैं और डिफरेंट scenarios, डिफरेंट सिचुएशंस के अंदर हम इस स्ट्रक्चर को किस तरह एफिशिएंटली यूज कर सकते हैं। सो examples के लिए हम बोर्ड वन की तरफ मूव करते हैं। तो बच्चों अब हम डिस्कस कर रहे हैं इसकी examples को। Examples में देखें कि program to input a number and check whether it is positive, negative और जीरो। अब देखो बच्चों, पिछले लेक्चर के अंदर हमने ये चीज डिस्कस की थी कि if else statement कब यूज होती है, जब हमारे पास दो ऑप्शंस होते हैं और दोनों में से किसी एक ऑप्शन ने लाजमी एग्जीक्यूट होना होता है। लेकिन ये हम else-if Structure पढ़ रहे हैं और else-if Structure के अंदर आप देख सकते हो कि स्टेटमेंट में वो खुद ब खुद तीन या तीन से ज्यादा ऑप्शंस दे रहा है। अगर ऐसी स्टेटमेंट्स आ जाएं जिसके अंदर हमारे पास मल्टीपल कंडीशंस आ रही हैं, तब हम क्या यूज करते हैं, else-if Structure या इनको यूज कर रहे होते हैं। स्टार्ट में हमने एज यूजुअल हेडर फाइल्स लिख दी और इन हेडर फाइल्स के बाद मेन का फंक्शन भी आ गया और इस मेन के फंक्शन के बाद हम आ रहे हैं कहां पर, इसमें इसे कमेंट कर देते हैं। क्यों कमेंट कर दिया कि ये आप कोड का हिस्सा ना समझें और ये आउटपुट है जो कि हम सेपरेटली इसे डिस्क्राइब कर देंगे। अब बच्चों इसके अंदर हम यहां से आते हैं इंट नम, एक नंबर पॉजिटिव है या नेगेटिव है या जीरो है, इसके लिए हम कंडीशंस को यूज करते हैं कि अगर एक नंबर ग्रेटर देन जीरो है तो हम उसे पॉजिटिव कह रहे हैं या ग्रेटर देन जीरो नंबर भी कह सकते हैं, और अगर वो लेस देन जीरो है तो वो एक नेगेटिव नंबर है, ना वो ग्रेटर देन जीरो है ना वो लेस देन जीरो है, तो ऑब्वियसली वो इक्वल टू जीरो ही होगा।
तो इन that case हम प्रोग्राम को डिस्कस करते हैं। अब यहाँ पर देखते हैं कि C out enter a number, enter a number जब ये एग्जीक्यूट करेगा स्टेटमेंट तो आउटपुट स्क्रीन के ऊपर ये मैसेज लिखा आ जाएगा कि इंटर आ नंबर। जब इंटर अ नंबर लिखा आ गया तब कंट्रोल इसको एग्जीक्यूट करने के बाद नेक्स्ट स्टेटमेंट पर आ गया और सी इन स्टेटमेंट की वजह से कंट्रोल यहाँ पर ब्लिंक करना शुरू कर देगा। और जब ब्लिंक कर रहा है तब यूजर यहाँ पर एक नंबर इंटर करता है और वो हम कह देते हैं 10 इंटर कर देते हैं। अब नम की वैल्यू 10 आ गई, नम की वैल्यू क्या आ गई 10। अब इसने कंडीशन चेक की, कंट्रोल आ गया इस कंडीशन पर, इफ पर, if num is greटर देन 0 तब मींस कि ये कंडीशन जो ट्रू हो रही है 10 is greater than 0, then control आएगा इस स्टेटमेंट पर and number is positive print कर देगा कि किस तरह से नंबर इज पॉजिटिव। अ, याद रखिएगा कि जी जिस तरह से इन्वर्टेड कॉमास के अंदर स्टेटमेंट लिखी होती है as it is on the screen वो स्टेटमेंट प्रिंट हो जाती है। अब अगर हमारे पास, अब जब ये कंडीशन ट्रू हो गई तो ये स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होगी और ये else-if वाली स्टेटमेंट और ये एल्स वाली स्टेटमेंट का ब्लॉक स्किप हो जाएंगे और कंट्रोल कहाँ प्रोग्राम के एंड में मूव हो जाएगा और प्रोग्राम खत्म हो जाएगा। सो बच्चों हम ये देखते हैं कि ये 10 की बजाय यूजर 0 इंटर कर देता है। सो बच्चों 0 की वजह से नम की कौन सी वैल्यू आ गई, यहां पर 0 इंटर हो गया, नम की वैल्यू 0 आ गई। अब ये 0 चेक हो रहा है कि इस 0 से, तो क्या 0 ग्रेटर देन 0 है? कंडीशन फॉल्स हो रही है क्योंकि 0 is not greater than 0, means ये वाला ये स्टेट कंडीशन फॉल्स हो गई और ये स्टेटमेंट एग्जीक्यूट नहीं करेगी। कंट्रोल कहाँ मूव कर जाएगा, इस else-if पर मूव कर जाएगा। अब इधर नंबर में 0 आ रहा है, 0 is less than 0 check हुआ कि क्या 0 0 से लेस है, ये भी कंडीशन फॉल्स हो जाएगी और ये भी स्टेटमेंट एग्जीक्यूट नहीं करेगी। ये और कंट्रोल कहाँ मूव कर जाएगा, एल्स ब्लॉक। इस प्रोग्राम में एल्स ब्लॉक है तो इस वजह से ये एल्स पर चला गया और दोनों कंडीशन फॉल्स ही तो यहाँ आ जाएगा और प्रिंट कर देगा कि number is 0, number is.
और उसके बाद लास्ट स्टेटमेंट पर चला जाएगा और प्रोग्राम को टर्मिनेट कर देगा। तो बच्चों इस तरह से आप अपने प्रोग्राम्स में डिफरेंट वैल्यूज इंटर करके डिफरेंट आउटपुट प्रोड्यूस कर सकते हो। नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम इसकी मजीद एग्जांपल्स को देखेंगे और उनको स्टडी करेंगे कि किस तरह से हम इस else-if structure को और एग्जांपल्स में यूज कर सकते हैं। उम्मीद है कि आपको आज का लेक्चर समझ आया होगा और इसमें अगर कोई क्वेश्चंस हो तो आप पूछ सकते हैं। अब तक के लिए अल्लाह हाफिज, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।